मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, रिव्यू ऑफिसर की या फिर असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर की, तो इन तीनों एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको किस तरीके से अपनी तैयारी को बना के रखना है, किस तरीके से आप इस एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करें अपने आप को। अब बहुत सारे लोग यहाँ पर स्किप करने की सोच रहे होंगे, बट मैं उनको सजेस्ट करूंगा वीडियो पूरा सुनिएगा, आपको काफ़ी इंफॉर्मेशन इससे मिलेगी, आपको एक सही दिशा मिलेगी कि आपको तैयारी एग्जैक्टली करनी कैसे है। दो तरीके हैं, या तो आप पेड कोर्स में ज्वाइन करिए या फिर आप करिए सेल्फ स्टडी। अगर हम उत्तर प्रदेश पीसीएस की बात करें तो मुझे नहीं लगता अगले तीन साढ़े तीन महीने के अंदर आप अपने आप को अपने तरीके से यहाँ पर सेल्फ स्टडी करके एग्जाम निकाल सकते हैं। अगर आप कोई वर्किंग प्रोफेशनल हैं या फिर आपके पास इतना टाइम नहीं होता कि आप चीज़ों को सर्च करके अपने नोट्स प्रिपेयर कर पाएँ, तो उस केस में ये चीज़ बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। उस टाइम पर आपको पेड कोर्स ज्वाइन करना चाहिए। अब कौन सा ज्वाइन करना चाहिए ये मैं आपको आगे बताऊंगा। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें, जिनके पास टाइम है और वो पहले से तैयारी करते हुए आ रहे हैं, उनके लिए सेल्फ स्टडी यहाँ पर हो सकती है, पॉसिबल है। बट यहाँ पर आपको करना क्या होगा, सबसे पहला पॉइंट है करंट अफेयर। करंट अफेयर दो सेंस में है। एक तो कोर करंट अफेयर होता है, that means कि कोई ऐसा इवेंट जिसका किसी भी हिस्टोरिकल बात से कोई रिलेशन नहीं है, कोई भी ज्योग्राफी से उसका लिंक नहीं है, एक तो हो गया वो करंट अफेयर जो कट टू कट रहता है। दूसरा करंट अफेयर वो जो कि आपका हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, एनवायरनमेंट, इन सारे सब्जेक्ट से अटैच होकर होता है। अब यहाँ पर आपको ये जो करंट अफेयर मैं बता रहा हूँ इसको आपको तैयार करना है जो नॉर्मल करंट अफेयर है उसके साथ में। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप मान के चलिए तकरीबन तकरीबन जो 30 क्वेश्चन है ये आपको कोर करंट अफेयर से मिलेंगे, जिसमें यूपी का करंट अफेयर भी इंक्लूडेड रहेगा, और जो आपका स्टैटिक सब्जेक्ट के साथ मिक्सअप होकर आएगा तो तकरीबन तकरीबन 35 से 40 क्वेश्चंस आपको यहां से मिलेंगे। टोटल देखें तो 70 क्वेश्चन के आसपास बहुत आराम से ये आप कर पाएंगे तैयार, और ये वो पोर्शन होगा जो बहुत सारे लोग स्किप करेंगे। अब यहां पर आपको करना कैसे है ये समझिए। आपको पिछले दो साल का पिछले दो साल का हिस्ट्री का अगर आप चाहते हैं कि कौन-कौन सी न्यूज़ लाइमलाइट में रही, आप उसको सर्च करिए, किसी भी मैगजीन को उठाइए, उस मैगजीन में पिछले दो साल की पूरी मैगजीन देखिए और जितनी भी हिस्टोरिकल पर्सनैलिटीज़ हैं उनको कवर अप करिए, जितनी भी हिस्टोरिकल साइट्स जो थी न्यूज़ में रही उन सबको कवर अप करिए। सिमिलरली अगर हम ज्योग्राफी की बात करें तो ज्योग्राफी से रिलेटेड जो भी न्यूज़ रही है, चाहे किसी साइक्लोन की हो, चाहे किसी आइलैंड की हो, चाहे किसी कंट्री के बारे में रही हो, बॉर्डर्स के बारे में रही हो, लेक्स हो गया, ये सब कुछ जो पिछले दो साल लाइमलाइट में रहा भैया उसको तो आप ज़रूर करिए। यहीं से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। जो कई बार आप एग्जाम्स में देखते हैं क्वेश्चन कुछ इस तरीके का आता है, आपका पढ़ा हुआ नहीं होता है, आपने घटना चक्र खूब मगअप करी थी बट उसके बाद भी आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाते। उसका रीजन यही होता है कि आपने वो चीज़ नहीं पढ़ी है जो लाइमलाइट में रही है, आपने उसको स्किप करा और आप ऐसे क्वेश्चंस पर चीज़ों को अपना मगअप करते रहे जिनका अब रेलेवेंस नहीं है क्योंकि वो न्यूज़ में नहीं रही थी। आज की डेट में एग्जाम का पैटर्न यही है कि आप जो चीज़ न्यूज़ में है कम से कम उससे आप अवेयर हों बहुत अच्छे से। दो साल का मैंने आपको बताया, दो साल का आपको करना ही होगा।
इसमें एक साल का तो करंट अफेयर है, जो कोर करंट अफेयर इतना भर कर लीजिए। बाकी जो पीछे अगर एक साल और जाएंगे उसमें जो स्टैटिक सब्जेक्ट से रिलेटेड करंट अफेयर है इसको आप कवर अप करिए। अब अगर आप ये नहीं कर सकते हैं उस केस में आप क्या करिए, पीसीएस के लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं है कि किसी ऐसे कोर्स में आप एनरोल कराएं जहां आपको पूरा सिलेबस दिया जाए। इस समय आपको वो पढ़ना है जिससे आप एग्जाम को क्लियर कर पाएं, क्योंकि आपको पास जो मटेरियल मिलेगा उस मटेरियल को कम से कम आप थ्री टाइम्स अगर आपने रिवीजन नहीं करा तो कोई मतलब नहीं है किसी भी मटेरियल को लेने का। CAREER MITRA का जो कोर्स है जिसमें हम आप लोग को प्रोवाइड करेंगे उसमें 2000 क्वेश्चन आपको जीएस के प्रोवाइड करेंगे। अब ये जो जीएस के क्वेश्चन हैं इससे आपकी वो सारी चीज़ें कवर अप हो जाएंगी जो न्यूज़ में रही हैं, आपको कहीं और से कुछ और नहीं पढ़ना होगा। जितनी भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं हिस्ट्री के, ज्योग्राफी के, एनवायरनमेंट के, वो सब इसके अंदर कवर होंगे। अलग-अलग तरीके के क्वेश्चंस आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, किस तरीके से आपसे पूछा जा सकता है। इसके अलावा जो आपको मिलेगा वो है चैप्टर वाइज आपको मिलेगा शॉर्ट नोट्स, और ये शॉर्ट नोट्स सफिशिएंट होंगे आपके एग्जाम में, एग्जाम को क्लियर करने में। इसके अलावा अगर हम बात करें तो 10 आपको प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, और ये जो प्रैक्टिस सेट होंगे इसमें हर एक, उस मतलब जो आपका पे, पेपर होगा प्रैक्टिस सेट होगा। अगर आरओ की बात करें तो आरओ में आपको 140 क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाएंगे। पीसीएस की बात करें तो इसमें आपको प्रोवाइड किए जाएंगे 150 क्वेश्चंस जीएस के। इसके अलावा अगर हम बात करें आरओ की तो आरओ में आपको तकरीबन 2000 क्वेश्चन हम प्रोवाइड करेंगे हिंदी के, जो कि बहुत एसेंशियल है। बिना हिंदी के तो आप क्लियर कर ही नहीं सकते आरओ। सो ये सब कुछ CAREER MITRA आपको प्रोवाइड करेगा। और इसका जो फीस रखा गया है, फीस बहुत जेन्युइन है, चाहे हम आरओ की बात कर लें या फिर पीसीएस की बात कर लें, दोनों के लिए सिमिलर रखा गया है। 1199 यानी कि ग्यारह सौ निन्यानवे रुपये की ये वन टाइम पेमेंट है जो आपको करना होगा। उसके बाद आपको ये सारी चीज़ें धीरे-धीरे करके प्रोवाइड की जाएंगी। मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करिए, जो मैंने आपको पहले भी बोला है वो वेरी एसेंशियल है, बिना उसके तो पॉसिबल नहीं है। अब इस कोर्स में आपको एनरोल कराना है तो एनरोल कराने के लिए आप सिंपली 9027281376 इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं, या फिर 6395649901 इस नंबर पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू। जो भी आपकी क्वेरी हो आप वहां पर मेरे से पूछ सकते हैं। और इसके साथ ही इस वाले वीडियो को यहाँ पर एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye.